मेरे नमने सायन और आप देख रहे हैं ArtSkul Chakra और मैं आज ट्रॉव कर रहा हूं एक और नया पोट्रेट ट्रॉइंग और इस पोट्रेट ट्रॉइंग में कुछ काफी कुछ डिटेल्स हैं और इस details को देखते हुए मैंने इस reference image को मैंने चूज किया और इसको मैं draw कर रहा हूँ पेन से और पेन आर्ट मुझे बहुत ही अच्छा लगता है और मैं कोशिश करता हूँ कि मेरे portrait drawing के साथ साथ मैं pin drawing में भी काफी कुछ improve करूँ और मैंने इस drawing को pin drawing में मैंने convert किया है तो आप देखते रही है पूरा वीडियो मैंने real time पे upload किया है तो आप पूरा वीडियो का मजा ले और आप हर एक details को अच्छे से देखके और observe करके आप drawing practice किजिए pin drawing करते वक्त आपको बहुत कुछ चीजों का ध्यान रखना है क्योंकि pin से आप अगर एक बार आपने mark कर दिया तो आप उसको erase नहीं कर सकते तो इसके लिए आपको जब आप confidence हो कि हाँ ये mark महीं पे है तभी आपको pin वहां पे marking करना है जैसे dark के लिए मैं ज्यादा से ज्य पर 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 अपलाई नहीं करूंगा क्योंकि पहले ही मुझे base layer क्रियेट करना है उसके बाद base layer के बाद मैं one by one layering करूंगा लेकिन आपको कहीं पर भी pressure का apply नहीं करना है जब आप देखेंगे कि हाँ यहाँ पर confidence है कि हाँ वहाँ पर डार्क आएगा तभी आपको वहाँ पर प्रेशर का apply करते हुए वहाँ पर डार्क पिन का इंक से आप कर सकते हैं और आपको drawing सीखना है तो आपको ज्यादा से ज्यादा real time के वीडियो को देखना है और इसके लिए ही मैं ये वीडियो स्टार्ट करता हूँ okay let's see it झाल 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 झाल